14.4 शेत्रे अकांशाओं का उभार और सत्ता का विकेंद्री करण 1970 के बाद भारती राजनीती में अत्यधिक केंद्री करण हो रहा था केंद्र सरकार एक और अपना आर्थिक हस्तक शेप लगातार बढ़ा रही थी और अर्थ व्यवस्था को नियंत्रित कर रही थी दूसरी और कॉंग्रेस पार्टी में भी इंद्रा गांधी अत्यधिक शक्तिशाली बनती जा रही थी और शेत्रे नेत्रतु कमजोर होते जा रहे थे ऐसे में राजियों के इस्थानिय लोग अपनी अकांशाओं के विकास में अवरोध महसूस कर रहे थे जम्मू काश्मीर, आंधरप्रदेश, पंजाब, असम आधी राजियों में इस्थिती तनाव पून बनती जा रही थी कुछ राजियों में तो केंद्री करण की नीतियों को समविधानिक ढाचे के अंदर चुनोती दी गई मगर कुछ राजियों में समविधान और भारत की एकता को ही चुनोती दी गई इस विशम परिस्थिती का हल किस तरह निकला हम दो उदाहरणों से समझेंगे 14.4.1 पंजाब में आंदोलन पंजाब के बहु संख्यक लोग सिख धर्म को मानते थे और स्वतंतरता के बाद बहुत से सिखों को लग रहा था कि उनके उपेक्षा हो रही है पंजाब प्रांत में हरित क्रांती के चलते सिख किसानों के समक्ष विकास के मौके बढ़ रहे थे मगर उन्हें लग रहा था कि राजनेतिक स्वायत्तता न होने के कारण वे आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं सिखो का एक धार्मिक और राजनेतिक संगठन था शिरोमणी अकाली दल जिसने इस आंदोलन का नेत्र तो किया पंजाब आंदोलन की मुख्य मांगे निमन लिखित थी पहला सम्विधान में आवश्यक संशोधन करके राज्यों के लिए अधिक अधिकार दिये जाए दूसरा चंडिगर पंजाब को दिया जाए तीसरा सेना में सिखो को अधिक संख्या में भरती की जाए चोथा पंजाब को भाखडा नांगल बान से अधिक पानी दिया जाए इन मांगों पर जोर डालने के लिए अकाली दलने 1978 में आनंद पूर साहब प्रस्ताव पारित किया इसमें मुख्य रूप से पहली दो मांगों को जोर दार धंग से उठाया गया और साथी सिखों के वर्चस्व इस्थापित करने और सिख राष्ट्र की बात हुई अकाली दलने इन मांगों के समर्थन में 1978 के बाद समय समय पर धर्ने प्रदर्शन तथा रेल रोको आंदोलन जैसी गतिविधिया शुरू की एक सिख धर्मगुरू जर्नेल सिंग भिंडरावाला ने अधिक तीव्रवादी विचारों का प्रचार शुरू किया 1978 से धीरे धीरे भिंडरावाला ने आतंकवादी गतिविधिया शुरू की तथा स्वन मंदिर के एक बड़े हिस्से को कबजे में लेकर किले बंदी कर ली जून 1984 में इंद्रा गांधी सरकार ने निर्न लिया कि सेना की मदद से स्वन मंदिर परिसर के किले बंदी को तोड़ कर अलगाव वादियों पर काबू पाए स्वन्ण मंदीर परिसर में सैन्न कारिवाही में 500 से अधिक लोग मारे गए इस कारिवाही को ओप्रेशन ब्लू स्टार नाम दिया गया ओप्रेशन ब्लू स्टार से सिखों की भावनाय गंभीर रूप से आहात हुई क्योंकि उन्होंने माना कि सरकार ने उनके सबसे बड़े धार्मिक स्थल को अपवित्र किया इसका सबसे गंभीर परिणाम एक सिख अंगरक्षक द्वारा इंद्रा गांधी की हत्या थी इंद्रा गांधी की हत्या की प्रतिक्रिया के रूप में देश के अनेख भागों में सिक्ष विरोधी दंगे हुए जिन में हजारों लोगों की जाने गई इंद्रा गांधी की हत्या के बाद राजिव गांधी 1984 में प्रधान मंत्री बने और उसके बाद हुए आम चुनाओं में कॉंग्रेस को अभूत पूर्व सफलता मिली राजिव गांधी ने पंजाब में शान्ति स्थापित करने के लिए जुलाई 1985 में अकाली दल के साथ समझोता किया जिसे राजिव लोंगोवाल समझोते के नाम से जाना जाता है इस समझोता के तहट पंजाब को चंडिगर देनी और अन्यमामलों पर सहानुभूती पूरुक विचार करने का ठोस आश्वासन दिया गया पंजाब में चुनाओं कराये गये जिसमें अकाली दल जीत कर सरकार बना पाई इसके बाद धीरे धीरे पूलिस कारवाही द्वारा आतकवादी गतिविध्यों पर नियंतरन किया गया